बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। लास्ट हम लोगों ने पढ़ा था कि डिमांड का नेगेटिव क्यों होती है और उसके हमने तीन रीज़न डिफाइन की थी। नंबर वन, इनकम इफेक्ट। जब प्राइसेस कम होती है, परचेजिंग पावर ज़्यादा होने की वजह से डिमांड ज़्यादा कर देते हैं। सेकंड वन, सब्सटीट्यूशन इफेक्ट। जब एक चीज़ महंगी होती है, लोग क्या करते हैं, उस महंगी चीज़ को छोड़कर सस्ती चीज़ की तरफ मूव कर देते हैं। तो जो चीज़ महंगी होती है उसकी डिमांड कम होना शुरू हो जाती है। तो इस सब्सटीट्यूशन की वजह से लॉ ऑफ डिमांड नेगेटिव बनती है। तीसरी reason, law of diminishing marginal utility. Law of diminishing marginal utility हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन हल्का फुल्का सा मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। अच्छा जी, law of diminishing marginal utility कहता क्या? लॉ का मतलब होता है प्रिंसिपल, डिमिनिशिंग का मतलब होता है डिक्रीजिंग, डिक्रीजिंग, मार्जिनल का मतलब होता है एडिशनल, यूटिलिटी का मतलब होता है बेनिफिट या level of satisfaction. Law of diminishing marginal utility ये कहता है जैसे जैसे हम एडिशनल यूनिट कंज्यूम करेंगे, हर आने वाला नया यूनिट हमें कम से कम बेनिफिट प्रोवाइड करेगा। अच्छा, हमारा लेवल ऑफ बेनिफिट बढ़ता रहेगा, लेकिन उस चीज़ से हासिल होने वाला फ़ायदा कम होता रहेगा। मिसाल के तौर पर गर्मियों का सीज़न है और हम फुल भाग कर आए हुए, तो हमें बेहतरीन किस्म की प्यास लगी हुई है। उस लम्हे एक ठंडे पानी का गिलास मिल जाए तो किसी नेमत से कम नहीं है। जब मैं पहला घूंट पीऊंगा पानी का, अव्वल तो मेरी कोशिश होगी कि मैं छोटा सिप ना लूं, एक घूंट में पूरा के पूरा गिलास पी जाऊं, मैं इतना प्यासा हूँगा, इतनी थर्स्ट हूँगा, इतनी प्यास लगी होगी। ऐसे ही मान लें कि मैंने फर्स्ट ग्लास ऑफ वाटर पी लिया, क्या मेरी प्यास का लेवल कम हुआ होगा? हो गया होगा ना। एक गिलास पी लिया तो एक गिलास पी लिया तो प्यास का लेवल कम हो गया होगा। जिस खुशी से, जिस जज्बे से फर्स्ट ग्लास ऑफ वाटर पिया, क्या सेकंड ग्लास ऑफ वाटर भी उतनी खुशी से पी रहे होंगे और उतना ही बेनिफिट मिल रहा होगा सेकंड ग्लास से जो पहले ग्लास ने दिया होगा? इसका मतलब सेकंड ग्लास ने बेनिफिट कम प्रोवाइड किया। मान लें मैंने सेकंड ग्लास ऑफ वाटर भी पी लिया, अव्वल तो इसे आगे हिम्मत नहीं होती कि मान लें नहीं यार हमने और पीना है। अब जब मैं थर्ड ग्लास ऑफ वाटर पीऊंगा, हो सकता है वो पूरा भी कंप्लीट ना कर पाऊं और मैं कहूं कि I am full now.
इसका मतलब जैसे जैसे हम एडिशनल यूनिट कंज्यूम करते हैं, हर आने वाला नया यूनिट हमें बेनिफिट ज़्यादा प्रोवाइड करता है या कम प्रोवाइड करता है? कम पर। ये लॉ कहता है, लॉ कहता है जैसे जैसे आप एडिशनल यूनिट कंज्यूम करोगे, हर आने वाला नया यूनिट एडिशनल बेनिफिट कम प्रोवाइड। ठीक है, कहता है इस लॉ से, इस लॉ ने कहा कि जो डिमांड कर्व है वो नेगेटिव बनती है। अब वो बनती कैसे वो ज़रूरत नहीं, वो फिर लंबी कहानी है कि how to describe by using law of diminishing marginal utility to demand curve is negative. अब वो कैसे इसके लॉ से डिमांड कर्व नेगेटिव बनती है उसकी अभी हमें ज़रूरत नहीं है। ये लॉ क्या था वो मैंने एक्सप्लेन कर दिया। ठीक है, तो डिमांड कर्व नेगेटिव बनती है तीन रीजन की वजह से, इनकम इफेक्ट, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट और law of diminishing marginal utility के ऊपर। यहाँ तक कि हमारी लास्ट डिस्कशन थी। कोई सवाल यहाँ तक है मुझसे पूछ लें, फिर आगे हम एक्सेप्शन और लिमिटेशन में जा रहे हैं। <clears throat> एनी क्वेश्चन? कोई क्वेश्चन है? आगे चलें। एक्सेप्शन या लिमिटेशन क्या है? <clears throat> मुझे कोई तीन लॉ की अजम्पशन बताएं, तीन लॉ की assumption.
No change in consumer, no change in population, no change in taste, weather.
No change in consumer income, ऐसे ही है। अच्छा, एक और नो चेंज इन पॉपुलेशन, एक और लिखवा दें।
No change in taste, weather, fashion.
ठीक है जी। No change in taste fashion, इस टेस्ट फैशन को हम ब्रांड लॉयल्टी में ले जाते हैं, ले जाएं, ब्रांड लॉयल्टी में ले जाते हैं। नो ब्रांड लॉयल्टी कह सकता हूं, डन। ये सारे के सारे आपको पता है नॉन प्राइस फैक्टर हैं। अगर मैं नॉन प्राइस फैक्टर को कांस्टेंट कर दूं, नॉन प्राइस फैक्टर को सेम कर दूं, वो लॉ की अजम्पशन बन जाती है। मेरे बात समझ आ रही है? अगर इन्हीं नॉन प्राइस फैक्टर को चेंज कर दूं तो ये लॉ की लिमिटेशन बन जाती है। अगर मैं ये कहूं <clears throat> no change in consumer income, तो ये लॉ की क्या बनेगी? अजम्पशन बनेगी। नो चेंज इन पॉपुलेशन, ये लॉ की क्या बनेगी? अजम्पशन बनेगी। और अगर मैं ये कह दूं Change in consumer income, change in population, change in brand loyalty.
Limitation. Limitation.
अब ये अजम्पशन नहीं रहा, अब ये लिमिटेशन बन गया। मेरी बात समझ आई? नॉन प्राइस फैक्टर्स को कांस्टेंट कर दें तो अजम्पशन बन जाती है, और उन्हीं को चेंज कर दें तो लॉ की लिमिटेशन बन जाती है। ये लिमिटेशन में फर्क पता चल गया अजम्पशन और लिमिटेशन में। नॉन प्राइस फैक्टर का कांस्टेंट होना अजम्पशन, नॉन प्राइस फैक्टर का चेंज होना लिमिटेशन। डन। अच्छा, लिमिटेशन फर्दर क्या भाई? जब इकोनॉमिस्ट ने अजम्पशन दी, जब इकोनॉमिस्ट ने अजम्पशन दी कि कंज्यूमर इनकम चेंज नहीं हो सकती, पॉपुलेशन चेंज नहीं हो सकती, कोई ब्रांड लॉयल्टी नहीं है, तो अगले इकोनॉमिस्ट ने कहा कि तुमने जितनी भी अजम्पशंस दी हैं ये सारी के सारी अनरियलिस्टिक इन नेचर है। दुनिया में ऐसा हो ही नहीं सकता सबकी इनकम सेम हो, पॉपुलेशन चेंज ही ना हो, दुनिया में ऐसा नहीं हो सकता। दुनिया में ऐसा हो ही नहीं सकता कि ब्रांड लॉयल्टी ना हो। तो असल में जो लिमिटेशन होती है वो इस अजम्पशन के अगेंस्ट सारी सारी बातें होती हैं। लिमिटेशन में हम ये कहते हैं जो तुमने इकोनॉमिस्ट सारी अजम्पशन हमें बताई वो रियलिस्टिक में, रियल वर्ल्ड में ऐसा नहीं होता। हम तुम्हें बताते हैं कि रियल वर्ल्ड में क्या होगा, ठीक है, हम तुम्हें बताते हैं रियल वर्ल्ड में क्या होगा। नंबर वन, लिमिटेशन वालों ने क्या कहा? Number one, basic necessity of life. उसने कहा भाई जो बेसिक नेसेसिटी ऑफ लाइफ की जब बात आती है लोग प्राइस को देखते नहीं हैं। प्राइस ज्यादा भी हो लोग फिर भी खरीद लेते हैं, क्योंकि अब बात उनके सर्वाइवल का है, अब बात उनकी बेसिक नीड्स का है। तो बेसिक नीड के ऊपर लॉ ऑफ डिमांड अप्लाई नहीं होता। तो लिमिटेशन एक्सेप्शन वो एरिया है जहां पे लॉ ऑफ डिमांड वायलेट हो जाता है, जहां पे लॉ ऑफ डिमांड फॉलो नहीं होता। हालांकि लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है? लॉ ऑफ डिमांड कहता है प्राइसेस ज्यादा होंगी तो क्वांटिटी डिमांड कम होगी। हमने कहा लॉ ठहरो जरा, जब बेसिक नेसेसिटी की बात आ जाए तो हम, हम तुम्हें लिफ्ट करवाने वाले नहीं हैं। मेरी बात समझ आ गई? तो लिमिटेशन वो एरिया होगा जहां पर बच्चों लॉ अप्लाई नहीं होगा। क्या बेसिक नेसेसिटी में लॉ अप्लाई होगा? नहीं। तो जब बेसिक नेसेसिटी की बात आएगी तो प्राइस ज्यादा हो लोग फिर भी ज्यादा खरीद लेंगे। जैसे कि रिसेंटली आटा महंगा चल रहा था, चल रहा था, क्या लोगों ने रोटियां खाना छोड़ दी थी? नहीं। गरीब के पास तो होती रोटी है ना, वो रोटी स्किप करके कोई और ऑप्शन ही नहीं है। आपको पता है बेसिक लेवल में, बेसिक नीड में सबसे जो चीपेस्ट चीज है जो गरीब के पास बचती है वो आटा बचता है, रोटी बचती है। सर चावल इससे महँगी चीज है, क्या ख्याल है? गंदम से नीचे कुछ भी नहीं है, सही है? तो अगर गंदम महँगी हो जाए हमारी नालायकियों की वजह से, जैसे कि अब हमने बाहर से इतनी गंदी गंदम खरीदी, अभी टेंडर में पड़ रहा था, तो अब दोबारा गवर्नमेंट ने टेंडर दिया है कि हमारे पास इतने टन, बिलियंस ऑफ टन गंदम पड़ी है, डैमेज गंदम पड़ी है, इतने की को खरीदना चाहता हमसे खरीद ले। तो बाहर से डैमेज गंदी गंदम खरीद ली, और जो क्योंकि अभी जो अभी जो करंट सिचुएशन है, नई गंदम आई हुई है मार्केट में, वो सारी सारी पड़ी हुई है, तो बाहर से गंदम खरीदी महँगी, अब वही गंदम डैमेज वाली कीड़ों वाली अब सस्ती निकाल रहे हैं। इसको कहते हैं बैड पॉलिसीज, ठीक है। अच्छा जी, second, use of confer, use as confer distinction. Confer distinction का मतलब होता है ब्रांड लॉयल्टी। ऐसी चीज जो कॉमन नहीं है, जो यूनिक चीज है, हटके चीज है। अगर एक एंटीक पीस है सर, उसकी प्राइस कम होगी या ज्यादा होगी? उसकी प्राइस ज्यादा होगी। अगर वह ज्यादा है, कोई उसको खरीदना चाहता है तो सर उसको लोग छोड़ेंगे नहीं होंगे। और अगर हम ब्रांड लॉयल हैं, मान लें लोग कहते हैं कि यार जब मैंने कपड़े खरीदे मैंने इसी ब्रांड के खरीदने क्योंकि मुझे इसके अच्छे लगते हैं, स्टफ अच्छा लगता है, फिटिंग अच्छी लगती है, तो सर वो अपने ब्रांड को छोड़ के जाने वाले नहीं है। जूते खरीदने यहाँ से खरीदने, खाना खाना है वहां से खाना है, मोबाइल खरीदना है इस कंपनी का खरीदना है, तो हम कभी भी इन चीजों को छोड़ते नहीं हैं। अगर तो ब्रांड्स बनाए हुए हैं तो सर वो थोड़े थोड़े महंगे भी होते रहें तो हम उनको छोड़ने वाले नहीं हैं। और अगर हमारा कोई ब्रांड लॉयल्टी का से कोई ताल्लुक नहीं है, हमने कहा चीज़ें होनी चाहिए, हम मैनेज कर लेंगे, फिर हमें कोई टेंशन नहीं है। तो अगर तो ब्रांड लॉयल्टी है तो प्राइसेस ज़्यादा होने से भी डिमांड कम होने वाली नहीं है। आईफोन कितना महंगा हो गया, तकरीबन आईफोन 15 आया सर 5-6 लाख तक पहुंच गया। अब लोगों ने कहा यार ये तो कुछ ज़्यादा ही हो गया। अब इस बार लोगों ने नया आईफोन नहीं खरीदा, पहली बार आईफोन के साथ ऐसा हुआ, वरना आईफोन जब भी अपना मॉडल हर साल मॉडल लॉन्च करता है, दो कैमरे के बजाय तीन कैमरे कर देगा, फिर तीन के बाद डेढ़ कैमरे पे आ जाएगा, फिर सवा कैमरा का लोगों को वो भी पसंद आना शुरू हो जाएगा, ठीक है जी। हालांकि वो कुछ नहीं करते, सारे सॉफ्टवेयर हार्डवेयर सेम है, सिर्फ थोड़ा सा प्लस माइनस करके लाखों रुपए चार्ज कर लेते हैं। उनको पता है लोग देने के लिए तैयार हैं हमें, तो हम क्यों ना इनसे लेंगे, ठीक है। तो इस बार ऐसा हुआ, लोगों ने आईफोन 15 को ज़्यादा लिफ्ट कराई नहीं है सर, सर वो आस्ते आस्ते डाउन आना शुरू हो गया, मार्केट में स्टॉक पड़ा हुआ लेकिन बाहर उसको इतना welcome कर नहीं रहा, तो अब उन्होंने प्राइसेस क्या कर दी, डाउन करना शुरू कर दी, ठीक है जी।
अच्छा जी, चेंज इन इनकम, तो लिमिटेशन वाले ने कहा लॉ ऑफ डिमांड वाले भाई जो तुमने अजम्पशन दी थी कि इनकम चेंज नहीं होती, रियल वर्ल्ड में ऐसा नहीं होता, हर एक पर्सन की इनकम डिफरेंट होती है। और हम तुम्हें बता दें, तुम ये जो कहते हो ना प्राइस इनकम, हर बार ऐसा नहीं होता। अगर इनकम ज्यादा हो, अगर इनकम ज्यादा हो, आपको मैंने बताया था इनकम को वाई से शो करते हैं, अगर इनकम ज्यादा हो, किसी बंदे के पास पैसे ज्यादा हैं और अगर प्राइस ज्यादा भी हो तो वो डिमांड ज्यादा कर सकता है। कहता वो इस वाले रूट से आता है, इनकम ज्यादा डिमांड ज्यादा, वो इस वाले रूट से आता है। अगर किसी के पास पैसा ज्यादा है, वो इनकम ज्यादा है, फिर वो प्राइस की परवाह नहीं करता, कहता भाई चीज चाहिए मुझे, ठीक है जी। अच्छा जी, ignorance of consumer, ignorance of consumer, अगर कंज्यूमर इग्नोरेंट है, प्राइस ज्यादा, लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है, प्राइस ज्यादा होगी तो डिमांड क्या होनी चाहिए, कम। मान ले कंज्यूमर को प्राइस का पता ही नहीं था, अब्बा जी गए हैंड फ्री खरीदने, तो अब्बा जी चार सौ रुपए की हैंड फ्री खरीद लाए, तो अब्बा जी को क्या पता है टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी क्या होती है, ठीक है जी। ये तो आजकल वाले बच्चे सारे टेक्नोलॉजी के साथ इंगेज है ना, तो हमारे अब्बाओं को तो पता नहीं था यार हैंड फ्री क्या होती है, चार्जर क्या रेट चल रहे हैं। वो गए चार सौ रुपये की खरीद लाए, हमने कहा ये क्या किया, इतनी महँगी खरीद लाए, ये चार सौ में मुझे बताते मैं चार ला देता आपको, क्या ख्याल है। हमने कहा हमें तो बताते कम से कम दो तो अच्छी वाली ला ही देता और इससे अच्छी वाली लेकर आता, क्योंकि हमें मार्केट का नॉलेज है, हमें पता है कि दुकानदार कौन सी चीज किस तरह देता है और कैसे उससे रेट कम करवाना है और कौन सी चीज कहां से अच्छी मिलती है। तो अगर कंज्यूमर इग्नोरेंट है तो सर वो हाई प्राइसेस पर भी ज्यादा चीजें खरीद लाएगा, क्योंकि उसको मार्केट का नॉलेज नहीं है। फिर बात समझिए। अच्छा जी, अनसर्टेन कंडीशन, अनसर्टेन कंडीशन। अभी कल मैं चिकन लेने गया तो आज का जो रेट था तकरीबन वो आ, कल का जो रेट था वो था फोर ट्वेंटी थ्री, हमारी तरफ फोर ट्वेंटी थ्री था, बाकी में बस इतना ही फ़र्क होगा, ज़्यादा फ़र्क नहीं होता इसमें। फोर ट्वेंटी थ्री था, ये होल चिकन का रेट था वन के जी का। और अगर चिकन लें विदाउट स्पेयर पार्ट्स, ठीक है जी, मतलब उसमें गर्दन ना हो, कलेजियाँ वगैरह ना हो, अगर स्पेयर पार्ट्स के अलावा चिकन लें, साफ़ी चिकन लें, तो वो मिलता है हंड्रेड रुपीज़ ग्रेटर, यानी कि मिलता है पाँच सौ तीस का या पाँच सौ बीस का मिलता है, नॉर्मली पाँच सौ बीस का मिलता ही है। तो वो दे रहा था, उसने मुझे रेट लगाया पाँच सौ साठ। मैंने कहा खुदा का खौफ कर, चिकन का रेट क्या है? मैंने कहा चार सौ तेईस। उसने कहा चार सौ तेईस रुपये। मैंने कहा हंड्रेड रुपीज़ ऊपर साफ़ी का लेते हैं, चार्ज करते हैं, पाँच सौ बीस लेते तो पाँच सौ साठ किस चक्कर मुझे लगा के बैठा हुआ है? तो उसको मैंने दो सुनाई, उसने कहा अच्छा फिर पाँच सौ बीस ही दे दें फिर आप।
सर फिर पाँच सौ बीस दिए मैंने उसको। और अगर यही अब्बा जी खरीदने जाते हैं, बने कहा पाँच सौ साठ, चल यार थोड़ा और पाके पाँच सौ सत्तर पूरा, ओ छह सौ पूरा कर दे, ठीक है, वो तो छह सौ का ले आते। उनको क्या भाई ये तो हम सारी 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 कैलकुलेशन करके गए होते हैं कि भाई ये रेट ये हंड्रेड रुपीज साफी के एक्स्ट्रा चार्ज करते हैं, पाँच सौ बीस से ऊपर सर आप अलाउ नहीं है सर, वो पाँच सौ साठ लगा। जब वो वेट कर रहा था उसने वेट में फाइव सिक्सटी लिखा, मैंने कहा किस चक्कर में भाई फाइव सिक्सटी, फाइव पाँच सौ बीस कर इसको, चार सौ तीस या हंड्रेड ऊपर ले, पाँच सौ बीस सही है, रीजनेबल है सर। वो फिर पाँच सौ बीस पे आया और मैं यही सोच रहा था चलो मैं तो ये कर बैठा, जो इतने लोग आए होंगे सर सारे पाँच सौ साठ के हिसाब से गए होंगे, सही क्या उसको प्रॉफिट। सर ये गलत है ना, ये गलत है। जब सारे चीजें ऐसे करें गरीब कहाँ जाएगा। चलो हम तो थोड़े से पढ़े लिखे हैं, हमने तो बात पिक कर ली, सर गरीब आता वो क्या करता, उसको क्या पता क्या चल रहा है। सर वो पाँच सौ साठ छोड़ो, वो पाँच सौ अस्सी भी लगा देता, गरीब कुछ ना कर बैठा, एक लेमैन कुछ ना कर बैठा, कुछ ना करता। तो हम सबको थोड़ा सा एथिकल होना पड़ेगा, फिर कहीं जाकर सोसाइटीज बनती हैं। हम कहते हैं हमारे हुक्मरान करप्ट हैं, सर हम अंदर से सारे करप्ट हैं। एक और आपको वाकया सुनाता हूँ। जो हमारा मिल्क मैन था जिसे हम दूध लिया करते थे, काफी ऐसे से हम दूध ले रहे थे, रिसेंटली उससे हमने दूध छुड़वा दिया कि ठीक है यार अब बहुत ज्यादा ही पानी वाला हो रहा है। फिर हमने कहीं और से लेना शुरू कर दिया। जब हमने नए वाले से लेना शुरू कर दिया तो हम थ्री के जी लेते हैं, वो थ्री के जी का लेवल पहले से बहुत ऊपर था। हमने कहा ये क्या सीन है, मैंने कहा हो सकता है यार उसने ज्यादा दे दिया हो, लेकिन एक दो बार देखा कि जो अब नया वाला हमारा मिल्क मैन है उसकी दूध की क्वांटिटी ज्यादा। फिर बाद में पता चला वो जो पुराने वाले था उसका वन लीटर का जो बाउल था, जो डब्बा था जिसे वो वन लीटर मैयर करता था, वो डब्बा ही कम था। सही है सर, दुनिया कहाँ कहाँ जा रही है सर। तो वो हमारे सामने तीन डब्बे डालता था, हम कहते यार ठीक है तीन लीटर पूरा हो गया अल्लाह हाफिज। तो जब इसके लिए हमने कहा ये तीन लीटर कोई ज्यादा ही नहीं बरकत आ गई, <laughs> ठीक है, और पता चला उसके नलाई का डब्बा ही कम था, वो थाउजेंड एम एल का होगा नहीं, वो नौ सौ एम एल का होगा। तो सर वो वहां से भी बचत कर रहा था, कुछ पानी डाल के सर एक्स्ट्रा बचत कर रहा था। सही है जी। चलो जी इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं। अच्छा जी, इग्नोरेंस ऑफ कंज्यूमर सर, तो हम भी क्या थे, इग्नोरेंट थे, ठीक है जी, हम भी क्या थे, इग्नोरेंस, ठीक है जी। तो जब इग्नोरेंस होंगे तो सर वो हमें डंडी मारेगा सर, दा लगाएगा, ठीक है जी। अच्छा जी, next uncertain condition. Uncertain condition, मुझे ये बताएं, मैंने एक्सपेक्टेशन वाली आपसे बात की थी, अगर आपको पता चल जाए अगले हफ्ते चीनी नहीं मिलनी, अगले हफ्ते चीनी नहीं मिले, मान लें शुगर का जो रेट है, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, शुगर का जो रेट है मान लें रुपीज़ टू हंड्रेड पर के जी, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, दो सौ रुपये पर के जी है। आपको पता चल जाए अगले हफ्ते से चीनी मिलने वाली नहीं है, अभी जो चीनी मिल रही है, अभी जो चीनी मिल रही है सर वो क्या हो जाएगी, दो सौ से दो सौ तीस पे निकल जाएगी, क्योंकि पैनिक क्रिएट कर गया ना मार्केट में, न्यूज़ फैल के चीनी गायब हो गई। जब चीनी गायब हो जाएगी लोग ब्लैक में बेचेंगे, तो दो सौ वाली चीनी दो सौ तीस के सेल होना शुरू हो गई। ऐसी है, हम दो सौ तीस की छोड़ देंगे क्योंकि लॉ ऑफ डिमांड कहता है प्राइस ज़्यादा अब नहीं खरीदनी तुम्हें, ज़्यादा नहीं खरीदनी। हम क्या करेंगे यहाँ पे अब सर, खरीदेंगे सर। अच्छा, लॉ ऑफ डिमांड कहता है प्राइस ज़्यादा हो तो भाई चलो किलो खरीदनी ना, किलो ना खरीदो आधा किलो खरीद लो, क्योंकि लॉ ऑफ डिमांड कहता है प्राइस इंक्रीज होने से डिमांड क्या होनी है, कम होनी है। मुझे ये बताएं, अगर चीनी मिलनी ही नहीं है और प्राइसेस भी बढ़ गई हैं, अब किलो से आधा किलो पे आना चाहोगे या किलो से दो किलो पे जाना चाहोगे? टू के जी पे जाना चाहेंगे। अब लॉ ऑफ डिमांड फेल हो गया। जब पैनिक क्रिएट हो जाता है, जब अनसर्टेन कंडीशन आ जाती हैं, फिर लोग कीमत को नहीं देखते, लोग कहते हैं यार प्रोडक्ट हमें मिल जाए, डन। और हमारा जो कंट्री है, जो हमारा मुल्क है sir, Pakistan is a agro based country. Agriculture land, fertile land कीमती, बहुत फर्टाइल लैंड पड़ी है हमने बहुत सी सर, जो फर्टाइल लैंड होती है ना, ये दुनिया का प्रीशियस पीस होता है ऑन प्लेनेट अर्थ, बहुत कीमती टुकड़ा होता है जो फर्टाइल लैंड, क्योंकि ये जो ज़मीन होती है सर, ये मिनरल से भरी होती है। आप हल्की सी इसके अंदर काश्तकारी करो, बेहतरीन से आपको सर ये फ्लेवर वाले, बेहतरीन से टेस्ट वाले वेजिटेबल्स देगी और फ्रूट्स देगी, वरना तो काश्तकारी करना ही इतना मुश्किल है। तो हमने सारी की सारी वो जो एग्रीकल्चर लैंड थी सर, सोसाइटियां बना बना कर बेड़ा गर्क कर दी। सोसाइटी बनाने के लिए सर प्रॉपर रूल्स होने चाहिए। सोसाइटियां वहां बनाओ जहां पे बैरन लैंड है, जो बंजर जमीन है सर वहां सोसाइटियां बनाओ, क्योंकि वहां पे खेती बाड़ी तो हो नहीं सकती। तो ठीक है यार, आप इंडस्ट्रियां बनाओ, वहां पे सोसाइटियां बनाओ, जो मर्जी नाचते फिरो, कोई टेंशन नहीं है। वेली जमीन है ना, निकम्मी जमीन है, क्रिकेट का ग्राउंड बनाओ, कुछ सर्कस बना लो, कुछ ना कुछ कर लो, लेकिन सर फर्टाइल लैंड की तरफ देखना भी नहीं है, कीमती जमीन। ऐसे भी इस लगाओगे सर फसल रेडी तैयार होगी और बेहतरीन क्वालिटी वाइज एक्सपोर्ट क्वालिटी के प्रोडक्ट तैयार होंगे। पर सर हमने सारी एग्रीकल्चर लैंड बेच बेच के सोसाइटियां बना बनाकर बेड़ा गर्क कर दिया। डिफॉरेस्टेशन, दरख्त काटी गए काटी गए। That's why Lahore में फर्स्ट टाइम ऐसा हो रहा है, टेम्परेचर फिफ्टी के करीब पहुंच गया, पर कभी नहीं पहुंचा। अभी कल मैं मैप देख रहा था सर, पंजाब, पंजाब में लाहौर टॉप पे चल रहा है।
टॉप पे चल रहे हैं, ठीक है। आने वाले हिस्से में, और अगर आप कभी पाकिस्तान का नक्शा आप देखो सर, ये जो नॉर्थर्न एरिया ना, आपको इधर ग्रीनरी मैप में नजर आएगी, पंजाब में सर ग्रीनरी नजर नहीं आएगी, सब कुछ वाइट वाइट नजर आएगा, बिल्डिंगें नजर आएंगी, ठीक है जी। तो कोशिश करें हम सब जहां मौका मिले घर, अपने घरों के पास पास, दूर दराज ना भी करें, कम से कम सर एक एक दरख्त लगाएं, एक एक पौधा लगाएं, एक एक पौधा सारे लगाएं, अपने घर के सामने दरवाजे के आगे लगा लें, कहीं पर कहीं लगा लें, घर के आसपास लगा लें, ताकि जो दरख्त हैं सर वो ज़्यादा ग्रो करें। बड़ी ज़रूरत है आने वाले वक्तों में, क्योंकि जितनी एसीज आ चुके हैं उतनी ज़्यादा सर एंट्रोपी क्रिएट हो चुकी हुई है, ठीक है। अच्छा जी, हम थे कहाँ पर बच्चे, वापस आ जाया करें यार, टॉपिक पता नहीं कहाँ कहाँ चले जाते हैं यार, शर्म किया करो, इकोनॉमिक्स पढ़ने, इकोनॉमिक्स पढ़ा करें, एनवायरनमेंट की बातें करते हैं। अच्छा जी, uncertain condition done. Sir Giffen good क्या है? Giffen good law of demand की सबसे मेन एक्सेप्शन है। अच्छा, क्या जितने भी मैंने सारे के सारे पॉइंट पढ़े, क्या सारे सारे लॉ ऑफ डिमांड की वायलेशन कर रहे हैं? सारे सारे लॉ ऑफ डिमांड की वायलेशन कर रहे हैं? सर लिमिटेशन का मतलब ये है जहां पे लॉ ऑफ डिमांड अप्लाई ना हो। गिफन गुड तो इतनी तगड़ी एक्सेप्शन है, इतनी तगड़ी लिमिटेशन है, गिफन गुड से पहले पहले, गिफन गुड से पहले पहले जितने भी फैक्टर्स आए, किसी ने डायरेक्ट लॉ ऑफ डिमांड से पंगा लेने की जरूरत नहीं की। मतलब लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है? प्राइस ज्यादा होगी तो क्वांटिटी डिमांड कम होगी। पहला वाला फैक्टर क्या था? Basic necessity. क्या वर्ड प्राइस था वहां पे? नहीं। अगला फैक्टर क्या था? Use of conflict distinction, brand loyalty या डिफरेंट यूनिक चीज, उसमें भी वर्ड प्राइस नहीं आया था। तीसरा क्या था? चेंज इन इनकम, उसमें वर्ड इनकम था, यानी कि लॉ ऑफ डिमांड कहां से स्टार्ट होता है? प्राइस से। किसी फैक्टर ने जरूरत नहीं की कि मैं प्राइस के साथ लॉ ऑफ डिमांड को वायलेट करूं। किसी ने इनकम के साथ वायलेशन की, किसी ने यूज ऑफ कॉन्फ्लिक्ट डिस्टिंक्शन से वायलेशन की, और किसी ने बेसिक नेसेसिटी से वायलेशन की। गिफन गुड वो बंदा है जिसने डायरेक्ट प्राइस के साथ आकर लॉ ऑफ डिमांड की वायलेशन की। गिफन गुड क्या कहता है? गिफन गुड कहता है अगर प्राइस ज्यादा हो जाए लोग डिमांड बढ़ा देते हैं। देखिए खुलम खुला सीधी वायलेशन सर प्राइस के साथ और डिमांड के साथ। तो ये जो गिफन गुड है ये लॉ ऑफ डिमांड की मेन एक्सेप्शन कहलाती है, क्योंकि ये वायलेशन डायरेक्ट प्राइस के साथ करती है। तो गिफन गुड कहता है जब प्राइस ज्यादा होगी लोग डिमांड मेरी बढ़ा देंगे, और जब प्राइस कम होगी लोग डिमांड क्या कर देंगे, मेरी कम कर देंगे। तो that's why Giffen good is the main limitation या main exception of the law of demand. अब अगला सवाल आपके ज़हन में होगा, सर ठीक है क्योंकि लिमिटेशन में था समय लग गया कि Giffen good law of demand की लिमिटेशन है, पर ये तो बताया नहीं कि गिफन गुड क्या होती हैं, ये तो बताया ही नहीं गिफन गुड्स क्या होते हैं। गिफन गुड्स क्या आती हैं बच्चों, वो देखते हैं आज। गिफन गुड्स समझने के लिए मैं आपको सारी गुड्स के बारे में बताऊंगा आज। चार तरह की गुड्स होती हैं। कितनी तरह की गुड्स होती हैं? चार तरह की। इकोनॉमिक्स में हम पढ़ते हैं तीन रिलेशनशिप है। नंबर वन, नॉर्मल गुड होती है। नॉर्मल गुड्स के ऊपर लग्जरी गुड्स होती है, जिसको सुपीरियर गुड भी कहते हैं, लेकिन वो नॉर्मल गुड की कैटेगरी में फॉल करती है। नॉर्मल गुड्स के ऊपर कौन सी गुड्स होती है बच्चों? लग्जरी गुड्स को सुपीरियर गुड्स भी। चैप्टर वन का टॉपिक है ये, ये समझ लें चैप्टर वन पढ़ा रहा हूं अब। तीन तरह की गुड्स होगी, normal good, second one is inferior good and the third one is Giffen good. ये जो भी हमने पढ़ी, तीन तरह की गुड्स होती है, नॉर्मल गुड, इंफीरियर गुड्स और गिफन गुड। पहले मैं आपको बेसिक एग्जांपल से समझाता हूँ, जो कि इकोनॉमिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से एक स्ट्रॉन्ग एविडेंस नहीं है अबाउट these goods. फिर मैं इनको समझाऊंगा इनके रिलेशन से, जो कि इकोनॉमिक्स में होता है। डन। पहले तीनों को समझाता हूँ एक सादी सी एग्जांपल से, जिससे तीनों के अंदर डिफरेंस क्रिएट हो जाएगा। Normal good, inferior good, Giffen good में क्या फ़र्क है? नॉर्मल गुड ये कह लें, अगर हम चावलों की बात करें, एक नॉर्मल कैटेगरी के राइस, यानी कि हम कह लें बासमती राइस, नॉर्मल गुड में हमने कह दिया बासमती राइस, सही है। इंफीरियर गुड होता है नॉर्मल गुड से थोड़ी सी कम कैटेगरी, नॉर्मल गुड से थोड़ी सी कम कैटेगरी। तो इंफीरियर मीन नॉर्मल से कम क्वालिटी की, तो नॉर्मल से कम क्वालिटी के हमने कहा सिंपल राइस कर लेते हैं, या नया चावल, जो नया चावल होता है वो ज़्यादा इतना वैल्यूएबल नहीं होता जितना पुराना होता है। गिफन गुड इंफीरियर गुड से भी लो क्वालिटी प्रोडक्ट होती है, गिफन गुड इंफीरियर गुड से भी लो क्वालिटी प्रोडक्ट होती है। और इसमें अगर हम चावलों की बात करें, हमारे पास टोटा चावल, ब्रोकन राइस, जो टोटा चावल होते हैं वह सबसे ज़्यादा लो क्वालिटी होते हैं। इससे नीचे मेरा नहीं ख्याल चावलों में कुछ होता भी होगा। सही है, बाजरा ही रह जाता होगा फिर तो, बाजरा ही रह जाता होगा। ठीक है जी। और अगर हम लग्जरी गुड की बात करें तो सर सुपर बासमती राइस, ये चार तरह की गुड्स होती हैं। ये और ये तकरीबन सेम चल रहे होते हैं। चार तरह की गुड्स होगी, लग्जरी, नॉर्मल, इंफीरियर और गिफन। पर ज्यादा फोकस हमारा तीन प्रोडक्ट पर होगा, नॉर्मल, इंफीरियर और गिफन का। ये समझ लग गया। अब इकोनॉमिक्स में कैसे इनको आइडेंटिफाई करेंगे, कैसे डिफरेंशिएट करेंगे वो सुन लें। नॉर्मल गुड को इकोनॉमिक्स में हम दो तरह से एक्सप्लेन करते हैं। नॉर्मल गुड को इकोनॉमिक्स में हम दो तरह से एक्सप्लेन करते हैं। ये कीमती बात है जो एग्जामिनर ने आपसे एग्जाम में पूछनी है, जो मैं अब, अब लिखने लगा हूं, ये एग्जामिनर आपसे लाजमी पूछेगा। नॉर्मल गुड को हम दो तरह से एक्सप्लेन करते हैं, प्राइस के साथ भी एक्सप्लेन करते हैं, इनकम के साथ भी एक्सप्लेन करते हैं नॉर्मल गुड को। नॉर्मल गुड को हम किसके साथ एक्सप्लेन करते हैं? प्राइस के साथ भी, और भाई नॉर्मल गुड को हम किसके साथ एक्सप्लेन करते हैं? ये लास्ट वाला भाई बताएगा, लास्ट वाले भाई आप बताएंगे। यार वाकई सीए करने आए हैं, यकीन करें जितनी आपकी माशाल्लाह सेहत है ना, इंशाल्लाह आप कर ही लेंगे। How old are you? 16। और जल्दी नहीं आ गया था। 12 जमातें पढ़ ली सारी के सारी, इतनी जल्दी कैसे पढ़ ली यार, अभी तो 16 साल क्या है। अम्मा ने जल्दी जल्दी पढ़ा दी थी। दो क्लासेस स्किप की हैं, दो साल स्किप किए हैं। कौन कौन से साल स्किप किए हैं? प्रेप और सेवन्थ क्लास स्किप की हैं। जबरदस्त यार, छा गया जबरदस्त, बहुत वेल डिसीजन था। मेरे ख्याल है हमें 10 जमातें सर पढ़ने की जरूरत नहीं है। मेरा तो बस चले पहली पढ़ो, दूसरी पढ़ो, तीसरी पढ़ो, उसके बाद सर डायरेक्ट कुछ सातवीं पढ़ो। भाई किसने कहा एक से लेकर 10 जमातें पढ़ना जरूरी है, वाजिब है? नहीं वाजिब सर, पहले ही पढ़ो। चलो नर्सरी केजी में थोड़ा मोल बनता है यार, हमने स्कूल भी जाना होता है सर। असल पढ़ाई 1 से स्टार्ट होगी सर, 1 पढ़ो, 2 पढ़ो, 3 पढ़ो सर, आपको इंग्लिश लिखना, इंग्लिश रीडिंग वहां पर आ जाती है सर। उसके बाद थोड़ा सा अम्मा पर मेहनत करें सर, उसके बाद जंपे लगवाएं बच्चों को। ये कहाँ लिखा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, फिर 10 11 12 12 दो मरतबा और।
सर ये नहीं है, सही है। हाँ अगर तो अम्मा बाप पढ़े लिखे हैं तो मैं तो ये कहता हूँ कि भाई शुरू में एक दो तीन चार क्लासेस पढ़ें, बाकी घर में तैयारी करवाएं सीधा नाइन्थ क्लास की, देखी जाएगी इंशाल्लाह। हो जाता है, हो जाता है, हो जाता है। अच्छा खैर मैंने कुछ ज़्यादा ही कह दिया वैसे, लेकिन कम अज़ कम सर दस साल नहीं पढ़ने आपने, एक से लेकर दस साल नहीं जाना, सही है। सारे के सारे नियत कर लो, आप लोगों ने अपने बच्चों को एक से लेकर दस तक पढ़ाना सर नहीं है, ठीक है। कम अज़ कम छः साल पढ़ा लें, सात साल पढ़ा लें, मोर देन इनफ है। जंपे लगवाएं सर, टाइम बचाएं, जल्दी से उनको मैदान में लेकर आएं, जल्दी से उनको मार्केट में लेकर आएं। बा जा बच्चा मार्केट की सूरत हाल देख कर आ। तो जब तक हम मार्केट में नहीं आएंगे सर, हम जिंदगी गुजारना नहीं सीखेंगे, सही है। हाँ ना, मैंने जंपे लगवानी है इंशाल्लाह। इसका एक और शॉर्टकट भी शेयर करूंगा लेटर ऑन, सारे राज थोड़ी बताने अभी अभी, ठीक है जी। अच्छा जी सर, कहाँ थे हम? अच्छा जी बच्चों, नॉर्मल गुड को हम किस किस साथ रिलेट करते हैं? अच्छा आप अगर आप लोग मेरे साथ नहीं पढ़ोगे ना, मैंने कोई नहीं पढ़ाना, फिर बुरा लगता है, मैं कल ही बोली जा रहा होता हूँ ऐसे। तो बच्चों जब मैं पढ़ा रहा होता हूँ तो सारा आप लोग साथ साथ बोला करें, क्या ख्याल है? जैसे बचपन में दादी अम्मा में कहानियाँ सुनाइया करती थी, तो वो जब हम कहानी सुना करते थे चुपचाप सुना करते थे, तो दादी अम्मा कहती ओ नलायक को बोला करो, हाँ हाँ करते रहा करो। एक जंगल में हम जा रहे थे, हमने कहा हाँ, फिर वहाँ से शेर आ गया, हमने कहा हाँ, फिर वो लुमड़ी आ गई, हमने कहा हाँ। तो, तो हमने कहा ये क्या? उसने कहा इससे मुझे ये पता चलता है तुम कहानियाँ सुन रहे हो, ऐसे ना हो तुम सो जाओ और क्लाइमेक्स के बाद कहानी एंड हो जाए और अगले दिन उनको दादी वो तो हम अभी जंगल में थे, आगे कहानी स्टार्ट करो, तो दादी मैं मैं तो सुना चुकी, ठीक है, तो हाँ हाँ करते रहो। तो जब हाँ हाँ की आवाज़ बंद होगी, दादी को समझ लगता भाई अब ये सो गए हैं, अब कहानी हम बंद करते हैं, to be continue tomorrow. Done बच्चों? तो सर आप लोगों ने भी साथ साथ हाँ हाँ करते रहना ताकि मुझे पता चलता रहे आप मेरी कहानियाँ सुन रहे हो, वरना मैं यहाँ पे नॉर्मल गुड के कंसेप्ट समझा रहा हूँ, सर क्या सुरीली आवाज़ है सर, बड़ी मीठी नींद आ रही है यहाँ पे। तो मैं तो सोचा रात को सोना छोड़ दूँ जो आपकी क्लास में नींद आती है, समझा नहीं है? तो बच्चों हाँ हाँ करते रहना आप लोग, अब हाँ नहीं करते ना, मेरे साथ कंसेप्ट रिवाइज करना है, ठीक है जी, क्योंकि मैं कहानी नहीं सुना रहा, ठीक है जी। चलो जी, तो सर नॉर्मल गुड किन किन कंसेप्ट से चलती है? आ, ये है ना जज्बात, ज़बरदस्त, इससे टीचर ही मोटिवेट हो जाता है, पढ़ाने वाला भी। बड़ा पढ़ाने वाले को लगता है यार मैं कल ही चल रहा हूँ, पता नहीं सवारियाँ चल भी रही हैं कि साथ नहीं चल रही। बहुत अच्छे। अब प्राइस के साथ रिलेशन क्या है और इनकम के साथ रिलेशन क्या है? सर this is the कीमती वन।
नॉर्मल गुड के केस में प्राइस ज्यादा होगी तो सर क्वांटिटी डिमांड कम हो जाएगी। तो नॉर्मल गुड के साथ लॉ ऑफ डिमांड चलता है, नॉर्मल गुड के साथ लॉ ऑफ डिमांड चलता है, यानी कि लॉ ऑफ डिमांड जब हम प्राइस ज्यादा और डिमांड कम की बात कर रहे होते हैं सर, हम किस तरह की गुड को अज्यूम करके चल रहे होते हैं? नॉर्मल गुड को, नॉर्मल गुड को। तो law of demand by default कौन सी गुड लेके चल रहा होता है? नॉर्मल गुड लेके चल रहा होता है। मेरी बात समझ लोगे? लॉ ऑफ डिमांड में ये तो हो गया। फिर नॉर्मल गुड को हम इनकम से भी रिलेट करते हैं, जैसा कि हमने लिमिटेशन में पढ़ा, इनकम ज्यादा, इनकम ज्यादा तो सर डिमांड ज्यादा, इनकम ज्यादा तो डिमांड ज्यादा। नॉर्मल गुड को प्राइस से भी हम रिलेट करते हैं, इनकम से भी रिलेट करते हैं। प्राइस से रिलेट करें तो प्राइस ज्यादा डिमांड कम, और इनकम से रिलेट करें इनकम ज्यादा तो डिमांड ज्यादा होगी। ये लॉ ऑफ डिमांड हो गया, ये उसकी एक्सेप्शन होगी। तो नॉर्मल गुड को हम दो से रिलेट करते हैं, प्राइस से भी और इनकम। ये मेरी बात याद रहेगी। नॉर्मल गुड को हम किस किस से रिलेट करते हैं? नॉर्मल गुड के केस में अगर प्राइस ज्यादा हो तो, नॉर्मल गुड के केस में इनकम ज्यादा हो तो डिमांड ज्यादा होगी। सर मुश्किल? कोई मुश्किल नहीं। अब किसकी बारी आई? इंफीरियर गुड की। वो मेरी आग वाली एग्जांपल याद है कि कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फायर याद है, जो मैं एग्जांपल दी थी कि बच्चों जो मैंने कहा था बच्चों आग का काम होता है जलाना, तो जो मैं आपको कंसेप्ट समझाऊंगा बस आप लोगों को समझ लग जाएगा, आपने अगर मगर करनी नहीं है, सही है। अब वो वक्त आ चुका है। सब खैरियत से मेरे भाई? मेरे से बातें कर लो यार। हाँ मैं भी वेला निकम्मा ही हूँ। हाँ आपस में, आपस में बातें करनी है आपस में। सर मेरे से पूछे, यकीन करें मैं आपको सही जवाब दूंगा, यकीन करें मुझे आता है, एक बार पूछ के तो देखें मेरे से, नहीं गलत जवाब दूंगा, पक्की बात है, पूछ के तो देख, उससे पीएचडी करके आया हूँ। अच्छा मैंने दोस्त से पूछ, सर आपसे नहीं पूछूंगा, मैं दोस्त से पूछूंगा, वो ज्यादा अच्छा एक्सप्लेन करेगा। और ये तो बातें करके मेरा फ्लो तोड़ा है वो, हैं। अच्छा जी भाई मुझसे कंसेप्ट पूछ लिया कि यकीन करें मैंने आपको कभी डांटना, सीधा मारना है, सीधा मारना है मैंने आपको जब शरारतें करेंगे। अच्छा जी बच्चों इंफीरियर गुड, ये मेरी बात याद रखनी है।
और अगर इस बात में किसी बच्चे ने डंडी मारी तो सर उसको सजा नहीं मिलनी, सर उसको सीधा फांसी की सजा मिलनी है मेरी तरफ से। मेरी बात समझ आ रही है? अब जो मैं बात सिखाने जा रहा हूँ, अगर कोई ये बच्चा भूला तो सर उसको माफ़ी नहीं है। भैया आपको माफ़ी है, ठीक है, आपको माफ़ी है, ठीक है जी। नहीं वो लास्ट वाले का, आपका नाम क्या है? क्या? तुराब हैदर। अच्छा अच्छा तुराब, तूने जल्दी जल्दी सीए कर लेना इंशाल्लाह ताला, बीस साल से पहले ही पहले इंशाल्लाह, ठीक है। बस तूने रिकॉर्ड तोड़ देने इंशाल्लाह। खूब मेहनत कर, जज्बे कर, अन्नी मचा दे पढ़ पढ़ कर, चार साल अन्नी मचा दे, फिर आगे इंशाल्लाह ताला याशी प्रोग्राम शुरू हो जाएगा, ठीक है जी। अच्छा जी, याद रखिएगा, इंफीरियर गुड को हम हमेशा इनकम से रिलेट करते हैं। इंफीरियर गुड को किससे रिलेट करते हैं? इनकम से। अब कल को मुझसे ये तो नहीं पूछोगे सर इंफीरियर गुड का केस है, प्राइस ज्यादा हो तो क्या होगा, तो मैंने रख के देनी उल्टे हाथ की एक। नहीं बात समझ आ रही है? क्योंकि इंफीरियर गुड को सर सिर्फ और सिर्फ इनकम से रिलेट करते हैं। सर इंफीरियर गुड के केस में प्राइस का वर्ड बोलना सर गुनाह कबीरा है। आपको मगरिब के बाद दो रकात नफल पढ़ने पड़ेंगे, अल्लाह से सच्चे दिल से माफ़ी मांगने पड़े, या अल्लाह इंफीरियर गुड का कंसेप्ट आ गया और मैं प्राइस बोल बैठा इस गुनाह के ऊपर, या अल्लाह मुझे माफ़ फरमा दे, ठीक है। तो आपने क्या करना है, अल्लाह से माफ़ी मांगनी है और सर मुझसे भी माफ़ी मांगनी है, फिर कहीं जाकर तौबा कबूल होगी आपकी। समझ आ रही है? तो इंफीरियर गुड के केस में कभी प्राइस को लेकर आना नहीं है। अब मजे की बात, आने वाले वक्तों में आप में से ही बहुत बच्चे होंगे वो इंफीरियर गुड के कंसेप्ट में प्राइस को लेके आना चाह रहे होंगे, वो बार बार लेकर आ रहे होंगे। फिर मैं उनको आज वाला वक्त याद करवाऊंगा कि मैंने कहा था कि इंफीरियर गुड के केस में कभी प्राइस का जिक्र नहीं होता, क्योंकि इंफीरियर गुड हमेशा इनकम से रिलेट होती है। डन। अब देखते हैं फ्यूचर में ऐसा होता है या नहीं होता, मेरे अकॉर्डिंग होगा, let's see क्या होता है। चलो जी, जब इनकम ज्यादा होती है in case of inferior good, income ज्यादा होगी, मुझे ये बताएं आपकी इनकम ज्यादा हो गई, आप लो क्वालिटी गुड को छोड़कर एक अच्छी क्वालिटी गुड की तरफ मूव करना चाहोगे या उसी लो क्वालिटी गुड को ज्यादा खरीदना चाहोगे? नो सर, आप कहेंगे भाई पैसा ज्यादा आ गया, भाई थोड़ा स्टैंडर्ड तो आप करते हैं, क्या करें भाई, थोड़ा स्टैंडर्ड तो आप करना ही ना, हाई स्टैंडर्ड करना ही ना, थोड़ा सा बनता ही है, और पैसे आएंगे तो और स्टैंडर्ड हाई करेंगे, ठीक है। अच्छा जी, तो जब इनकम ज़्यादा होगी तो बच्चों क्या होगा, मैं इस इंफीरियर गुड को अल्लाह हाफिज़ कह दूंगा, बाय बाय कह दूंगा, सही है। तो इनकम ज़्यादा होने से इंफीरियर गुड की डिमांड कम हो जाएगी। फिर सोचो किसकी डिमांड ज़्यादा हुई होगी, सर चेक करें, ये नॉर्मल गुड की डिमांड ज़्यादा हुई होगी। दोबारा से अब मैं पूरा रिलेशन बयान करने लगा हूं। जब हमारी इनकम ज़्यादा होती है, हम कहते हैं भाई अब थोड़े से पैसे ज़्यादा आना शुरू हो गए, अब थोड़ा सा लिविंग स्टैंडर्ड बेहतर करते हैं, अब अच्छी अच्छी चीज़ें खरीदते। पहले हम यूके के, यूएसए के, इंग्लैंड के कपड़े पहना करते थे, ठीक है जी, जब पैसे कम हुआ करते थे। सर इंग्लैंड से नीचे तो कोट आता नहीं था ना हमारे, नहीं हम नहीं लोकल नहीं, हम तो इंग्लैंड से, हमारे तो इंग्लैंड से स्टॉक आता है, हम तो वहां से खरीदेंगे। सर उसके नीचे सर बात नहीं करते, सर स्वेटर भी इंग्लैंड के, कनाडा का, यूएसए का, सर जर्मनी का, ठीक है, सही। तो जैसे थोड़ा सा पैसे ज़्यादा ना शुरू हो गए तो हमने कहा अब लोकल चीज़ खरीद लेते हैं। तो इनकम ज़्यादा जब आती है तो सर हम इंफीरियर गुड को कम कर देते हैं। अगर इंफीरियर गुड कम कर देता हूं तो बदले में क्या ज़्यादा खरीदता हूँगा सर, नॉर्मल गुड ज़्यादा खरीदता हूँगा, जो कि ये नॉर्मल गुड है। इनकम ज़्यादा, नॉर्मल गुड ज़्यादा, इनकम कम, इंफीरियर गुड कम। डन बच्चों? तो इसका मतलब इंफीरियर गुड में इनकम का और इंफीरियर गुड का नेगेटिव रिलेशन, जबकि इनकम का और नॉर्मल गुड का रिलेशन, ओहो पॉजिटिव को क्या हो गया, पॉजिटिव है। डन। और लास्ट रह गया गिफन गुड। जिस तरह इंफीरियर गुड को हम इनकम से रिलेट करते हैं बच्चों याद रखिएगा, इसी तरह हम गिफन गुड को सिर्फ और सिर्फ प्राइस से रिलेट करते हैं, क्योंकि Giffen good law of demand की एक्सेप्शन है, तो that's why price ज़्यादा होने से इसकी डिमांड ज़्यादा हो जाएगी और प्राइस कम होने से इसकी डिमांड कम हो जाएगी। ऐसा क्यों है? क्योंकि ये लॉ ऑफ डिमांड की एक्सेप्शन है। ठीक है बच्चों, यहाँ तक कोई मसला है तो मुझसे पूछ लो, कोई क्वेश्चन है तो पूछ लो, बस आज के लिए इतना हमारा काफ़ी है।
गिफन गुड की डेफिनेशन क्या हो सकती है?
गिफन गुड की डेफिनेशन कोई नहीं है, गिफन गुड का सिर्फ कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट ये, it's a exception of law of demand. When we increase the price the demand for Giffen good increases. अगर फर्दर जानना है तो एक कहानी सुनाकर समझा सकता हूं, वरना इसकी डेफिनेशन नहीं है, गिफन गुड की डेफिनेशन नहीं है। अच्छा, गिफन गुड की, गिफन गुड की कहानी सुन लें, जिससे गिफन गुड का कॉन्सेप्ट समझ आ जाएगा। आपने कहानी पर फोकस करना है, किस पे फोकस करना है? कैलकुलेशन पर फोकस नहीं करना। ऑल्दो मैं कैलकुलेशन से भी प्रूफ कर दूंगा, पर कहानी पर फोकस करेंगे, एक लम्हे में मेरी बात पिक कर लेंगे। डन। सर गिफन गुड में ऐसा क्यों होता है? सर ऐसा क्यों होता है? ये अजीब बात है, पागल हैं लोग, कीमत ज्यादा हो रही है तो ज्यादा खरीदेंगे, तो लॉ ऑफ डिमांड ज्यादा अच्छा कहता है भाई कीमत ज्यादा है भाई कम खरीदो। और दूसरे क्या ये गिफन गुड वाले पागल हैं, बेवकूफ हैं, लो क्वालिटी प्रोडक्ट है और वो महंगी भी है और लोग फिर भी उसको खरीद रहे हैं, छोड़े उसको। बात समझ आती है? अब ये गिफन गुड क्यों, गिफन गुड वो सुने। गिफन गुड का जो कंसेप्ट है ना, वो जनरल कॉन्सेप्ट नहीं है, नॉर्मल मार्केट का कॉन्सेप्ट नहीं है, ये एक्सेप्शन केस का कॉन्सेप्ट है। एक स्कॉटिश इकोनॉमिस्ट था रॉबर्ट गिफन। उस रॉबर्ट गिफन ने सर्वे करता रहा, चीजों को रिसर्च करता रहा, तो एक रिसर्च उसके सामने से गुजरी जिसकी वजह से उसका नाम रॉबर्ट गिफन था। उसने गिफन गुड का कंसेप्ट इंट्रोड्यूस करवा दिया और कहा ये Giffen good law of demand के एक्सेप्शन। उसने ऑब्जर्व क्या किया वो सुने। उसने एक बहुत ही पुअर कम्युनिटी देखी जहां पर बहुत ही गरीब लोग रहा करते थे। उनकी जिंदगी को ऑब्जर्व किया तो उस, उसने कुछ चीजों को आइडेंटिफाई किया। नंबर वन, रॉबर्ट ने कहा गिफन गुड तब गिफन गुड होगी जब लोगों की इनकम ज्यादा ना हो, क्योंकि उसने गरीब कम्यू-, पुअर कम्युनिटी में रिसर्च की थी तो उनकी इनकम ज्यादा नहीं थी। तो नंबर वन रॉबर्ट ने कंडीशन लगा, गिफन तब गिफन गुड कहलाएगी जब इनकम क्या होगी, कांस्टेंट होगी, सारों की इनकम एक जैसी होगी, किसकी इनकम ज्यादा होने वाली नहीं है। नंबर वन। सेकंड, वो गरीब लोग हैं इतने, वो ऑलरेडी जो चीज इस्तेमाल कर रहे हैं वो सबसे सस्ती ही इस्तेमाल कर रहे हैं। वो ऑलरेडी जो चीज इस्तेमाल कर रहे हैं वो पहले ही बहुत सस्ती है, यानी कि no cheaper close substitute is available.
यानी कि उनकी जिंदगी में उससे सस्ती चीज कोई अवेलेबल नहीं है। मेरी बात समझ आ रही है? मान लें वहां के लोग आलू खाया कर, मिसाल दे रहा हूं, आलू खाया करते थे। क्या खाया करते थे? आलू खाया करते थे, पोटैटो खाया करते थे, आलू सबसे सस्ता, ठीक है जी। अब इससे सस्ती चीज उनके पास अवेलेबल नहीं है, इनकम भी ज्यादा उनकी नहीं है। मुझे अब सोच के बताना है, आलूओं को छोड़ने की ऑप्शन नहीं है, क्योंकि आलू ऑलरेडी सबसे सस्ती चीज वो पहले ही इस्तेमाल कर रहे हैं, इनकम ज्यादा होने के चांसेस ही नहीं है। अब मुझे ये बताओ, जब आलू की कीमत ज्यादा होगी, लॉ ऑफ डिमांड के अकॉर्डिंग, लॉ ऑफ डिमांड कहता है इसकी डिमांड कम कर दो, वो कहेंगे भाई इससे सस्ती चीज ही कोई नहीं है, हम कहाँ जाएं इसको कम करके, मैं इनको छोड़, हम पोटैटो को छोड़ते हैं, लॉ ऑफ डिमांड हम छोड़ते हैं, पर इससे सस्ता, इससे सस्ता क्या कंज्यूम करें? हवा नहीं खा सकते, माजरत, क्या पत्ते खा नहीं सकते। मेरी बात समझ आ रही है? तो सर जब इससे चीपर क्लोज सब्स्टिट्यूट ही नहीं है, तो जब ये ज्यादा होंगे तो वो यही ज्यादा कंज्यूम करेंगे।
बेसिक में सस्ती बन रही है।
ये बेसिक से कोई नीचे वाली कैटेगरी चल रही है, सही है जी। अब ये सीन चल रहा होता है यहाँ, ठीक है जी। आज के लिए इतना काफी, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज, ठीक है।